Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और इंस्टाग्राम के अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को permanently delete कैसे कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को permanently delete करने के लिए आपको किसी भी एक ब्राउज़र के अंदर चले जाना है। मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है www.google.com और एंटर कर देना है। उसके बाद गूगल आपके सामने खुल जाएगा। इस यहाँ पे आपको टाइप करना है डिलीट, delete Instagram account, ठीक है, इसको सर्च करना है। तो इसमें आपको ये सबसे पहला वाला ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं delete your account Instagram help centre. तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और ये डायरेक्ट आपको इंस्टाग्राम के हेल्प वाले पेज पे ले जाएगा। इस तरीके से खुलेगा ये आपके सामने। तो आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन हैं आपके सामने। डिलीट your account, अगर आप टेम्परेली डिसेबल करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं, और अगर आप permanently delete करना चाहते हैं तो आपको ये सेकंड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, how do I delete my Instagram account. यहाँ पे आपको इस एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्परेली डिसेबल करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं to request the permanent deletion of your account, permanent करना है। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है go to the delete your account, इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये आपसे आपकी आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करने के लिए बोलेगा। तो आपको जिस जो अकाउंट डिलीट करना है उसका आईडी और पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल देना है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करता हूँ। तो लॉगिन होने के बाद ये ऑप्शन आएगा, इसको आपको नोट now कर देना है। उसके बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा कि आप अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं, यहाँ इस एरो पे क्लिक करना है। आप इसे क्यों डिलीट करना चाहते हैं उसका यहाँ पे रीज़न ये आपसे पूछ रहा है। तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे टू जो भी आपको लिखना हो यहाँ पे समथिंग एल्स भी कर सकते हैं आप, जैसे मैं समथिंग एल्स कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड दोबारा एंटर करना है।
ठीक है, एक बार और पासवर्ड एंटर करके आप जैसे ही इस डिलीट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको अकाउंट पे जो ये डिलीट का ऑप्शन आ रहा है इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपका Instagram account permanently delete हो जाएगा। आप उसे फिर रिकवर भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो इंस्टाग्राम से पूरा तरीके से हट जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने Instagram account को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि किस तरीके से हम अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। अगर वीडियो से रिलेटेड फिर भी कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.